हेलो फ्रेंड्स, बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत ज़ोरों की भूख लगी होती है और समझ में नहीं आता है कि क्या बनाया जाए। तो बस आज मैं लेके आई हूँ दस मिनट वाली रेसिपी। मुश्किल से मुश्किल दस मिनट में ये नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। खाने में टेस्टी लगता है और बनाना भी इजी और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को आज हम बनाएंगे चावल के आटे से। उसके लिए क्या करेंगे, एक कप चावल का आटा डालेंगे। आप मेज़र कटोरी से भी कर सकते हो या फिर कप जो है आपके पास उसे कर लो। अब इसमें डाल देंगे अजवाइन, क्योंकि चावल के आटे में अजवाइन डालना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में ही डाल देंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें। अब इन दोनों को अच्छी तरह से चावल के आटे में मिक्स कर लेना है। अब देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब इस चावल आटे को घोलना है। तो क्या करेंगे, एकदम उबला हुआ पानी लेंगे, गर्म पानी। तो स्टार्टिंग में आधा कप ही पानी डालेंगे। जैसे ही आप आधा कप पानी डालेंगे ना, वैसे ही क्वांटिटी बढ़ जाएगा। तो बचा हुआ और पानी डाल देंगे। अभी देखिए फिर भी अभी और पानी लगेगा, अच्छी तरह से ये मिक्स नहीं हुआ है। तो आप थोड़ा सा और गर्म पानी डालेंगे और पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए, जो गुठली दिख रही है वो गुठली बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब एक गाढ़ा घोल बन के रेडी हो गया है। तो बस अब इसे क्या करेंगे, थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देना है कि अच्छी तरह से ये चावल का आटा और ज़्यादा फूल जाए और थोड़ा सा फूलने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। तो अब चावल आटे को हमने घोल के दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था। थोड़ा सा ये और गाढ़ा भी हो गया और हल्का सा ठंडा भी हो गया है। तो और ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए क्या करेंगे, इसमें वेजेस डालेंगे। तो सबसे पहले डाल देते हैं, अभी पालक का सीज़न है तो ढेर सारा पालक डाल देंगे। आप सब्ज़ी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रखें, इसमें पता ही नहीं चलता है। थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ गाजर, थोड़ा सा शिमला मिर्च, थोड़ा सा प्याज, यदि आप फूल गोभी है आपके पास तो फूल गोभी भी डाल सकते हैं। जो जो सब्ज़ी आप डालोगे सभी सब्ज़ी इसमें आ जाएगी, यहाँ तक कि मूली भी आप इसमें डाल सकते हो। तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, क्योंकि धनिया पत्ती तो ज़रूरी है डालना, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में एक हरी मिर्ची डाल देंगे। अब इस नाश्ते को और ज़्यादा सॉफ्ट बनाने के लिए क्या करेंगे, एक उबला हुआ आलू डालेंगे। तो ग्रेटर लेंगे और ग्रेटर से ग्रेट करके डाल दें, या फिर मैसर से मैश करके डाल दें, या फिर कच्चा आलू भी आप इसमें एक पीस डाल सकते हो, या फिर बिना आलू का भी बना सकते हो। तीन ऑप्शन मैं दे दी हूँ, जो समझ में आता है उस हिसाब से आप कर लें। तो अब सभी चीज़ अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर लेना है। अभी स्टार्टिंग में तो ढेर सारी इसमें सब्जियां दिख रही है, जैसे आप मिक्स करेंगे ना तो एकदम कम सब्जी हो जाएगा, पूरा सब्जी पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ चला गया है। अब ये पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब क्या करेंगे, अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो अब मसाले में सबसे पहले डाल देते हैं आधा चम्मच धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, दोनों डाला हुआ है इसमें। या फिर जो नॉर्मल हम लोग सब्जी में जो मसाला डालते हैं ना, वो भी मसाला आप डाल सकते हैं। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर।
एक चौथाई चम्मच डाल देंगे चाट मसाला पाउडर, थोड़ा सा टेंगी टेस्ट के लिए। और नमक तो हमने चावल आटा में पहले ही डाल दिया है तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। डालेंगे भी तो थोड़ा बहुत आप डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी डाल के अच्छे से घोल लेना है। तो अभी अच्छी तरह से पूरा घुल चुका है तो चलते हैं फिर अब नाश्ता बनाने की ओर। आज हम इस नाश्ते को अप्पे के स्टैंड में बनाएँगे। उसके लिए क्या करेंगे, अप्पे स्टैंड लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे, एक एक बूंद तेल। तो अब ये तेल गरम हो गया है तो अब इस गरम तेल में क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा राई डाल देंगे या फिर आप सरसों भी डाल सकते हैं, जो है आपके पास वो डाल दें। क्रैकल होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ना है। तो अब ये पूरी अच्छे से क्रैकल हो गया है तो गैस का फ्लेम लो कर देते हैं। अब एक एक चम्मच इस तरह से घोल को डालेंगे। सभी में अच्छी तरह से घोल को डाल के और क्या करेंगे, गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम में ही सेकना है। लो फ्लेम में आप जब सेकेंगे ना तो पूरी अच्छी तरह से एकदम अंदर तक सिकेगा। और जो इसमें हमने थोड़ा थोड़ा तेल डाला है तो तेल से ही पूरी अच्छी तरह से सिक भी जाएगा। तो अब इसे ढक देते हैं। ढक के पाँच मिनट के लिए सिकने के लिए छोड़ना है। पाँच मिनट हो गया है, कवर हटा लेते हैं। तो अब इसे क्या करेंगे, पलट लेंगे। दूसरी साइड भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो बस अब सावधानी से इस तरह से एक एक पीस करके पलटना है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर कलर आया है, पूरा सब्जी से भरा हुआ है, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो अब दूसरी साइड भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक बार फिर से पलट लेते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से सेक चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। अब ये सब्जी से भरपूर नाश्ता बन के रेडी हो गया है। आप इस नाश्ते के साथ ग्रीन चटनी या फिर केचप किसी के साथ भी खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।